नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी, लेकर हाजिर हूं खास शो जिसका नाम है आपका दिन शुभ हो। आज से चैत्र नवरात्र की शुरुआत हो गई है, जिसका समापन तीस मार्च को होना है। नवरात्र के नौ दिनों में मां भगवती की पूजा आराधना का विशेष महत्व है। मान्यता है कि नवरात्रि में सच्चे मन से उपासना करने से मां दुर्गा अपने भक्तों को आरोग्य का आशीर्वाद देती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं नवरात्रि का धार्मिक महत्व क्या है, इससे जुड़ी क्या मान्यताएं हैं और इस नवरात्रि पर क्या शुभ संजोग बन रहे हैं। साथ ही साथ हम आपको बताएंगे आप इस नवरात्रि पर ऐसा क्या खास करें जिससे आपको मिल जाए मां दुर्गा की कृपा। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं आज का एक खास सफर। सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है बाईस मार्च दो हज़ार तेईस, दिन है बुधवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के तेईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के तैंतीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह छह बज के उनचास मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को सात बज के उन्नीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा मीन राशि पर। शुक्ल पक्ष है और प्रतिपदा तिथि है, उत्तराभाद्रपद नक्षत्र है, शूल योग है और आज जो शुभ मुहूर्त है बारह बज के चार मिनट से लेकर के बारह बज के बावन मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट से लेकर के एक बज के उनसठ मिनट तक। उत्तर दिशा का दिशा शूल है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में कोई यात्रा नहीं करना है। अगर दिशाशूल में यात्रा करना है तो आप एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल के करें। और आज मीन राशि में चंद्रमा है तो आज आपको क्या करना है कि ध्यान रखना है कि पूरी एनर्जी चैनलाइज करके अपने लक्ष्य के प्रति लग जाइए। आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य लाभप्रद होता है और राहु काल में कोई भी कार्य न करें। आज चैत्र नवरात्रि का प्रथम दिन है और इस बार चैत्र नवरात्रि की शुरुआत शुभ संजोग में शुरुआत हो रही है। आज गजकेसरी योग है, बुधादित्य योग, हंस योग, शश योग, धर्मात्मा और राज लक्षण योग बने हुए हैं, जो भक्तों के लिए शुभ फलदायी रहने वाला है। इसके अलावा नवरात्रि के प्रारंभ के समय में उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है और शास्त्रों में इस नक्षत्र को ज्ञान, खुशी और सौभाग्य का सूचक माना गया है। इस नक्षत्र के स्वामी शनि और राशि स्वामी गुरु हैं। इस नक्षत्र के प्रभाव से सभी राशियों को शुभ फल मिलेंगे।